नमस्कार। कुछ बातें ऐसी होती है ना जो आपको हर किसी के सामने नहीं कहनी चाहिए। कुछ आपको एटिकेट्स ऐसे रखने चाहिए जो दूसरों को चोट ना पहुंचाए, जो दूसरों को उदास ना करें, जो दूसरों को दुखी ना करें। कुछ ऐसी बातें हैं जो आपको दूसरों के सामने नहीं करनी चाहिए। आप तो अपनी खुशी के लिए, आप तो अपने एंजॉय के लिए वो बातें दूसरों के सामने करोगे, लेकिन क्या वो बातें सुनने लायक वो इंसान है? क्या वो इंसान उसके काबिल है? अगर नहीं है ना, तो वो बातें उसके सामने मत करना। आप तो अपनी बातें एंजॉय लेके कहोगे, हंसते हंसते अपनी बातें करोगे, लेकिन क्या पता आपकी बातें सुनकर वो इंसान उदास हो, वो इंसान निराश हो। तो ऐसी बातें दूसरों के सामने कभी मत करना। ऐसी बातें कौन सी हैं पता है आपको? कुछ ऐसी बातें हैं ना जो दूसरे लोगों के सामने नहीं करनी चाहिए। ऐसा करने से वो इंसान हमेशा दुखी रहेंगे आपकी उनकी बातों को सुन के। वो बातें क्या हैं देखिए आप। किसी उदास व्यक्ति के सामने अपनी खुशियां सेलिब्रेट मत करना। कोई इंसान उदास है, निराश है और आप जानबूझकर उसके सामने अपनी खुशियां, अपनी हैप्पीनेस अगर सेलिब्रेट करोगे ना, तो उस, उस इंसान के दिल पर क्या गुजरेगी। ठीक है, आप खुश हो, आप हैप्पी हो, तो आप अपनी खुशियां सेलिब्रेट करो, लेकिन किसी उदास व्यक्ति के सामने, किसी निराश व्यक्ति के सामने अपनी खुशियों का शौक मत करना। आप तो अपनी खुशियों को शौक करोगे, आप तो एंजॉय लोगे, लेकिन वो इंसान, सामने वाला इंसान कौन सी परिस्थिति में जी रहा है, उसके साथ में कौन सी घटना घट रही है, उस इंसान के सामने कभी भी अपनी खुशियां का शौक मत करना। आप ऐसा करोगे ना तो आप तो खुश होगे, लेकिन सामने वाला व्यक्ति दुखी हो जाएगा। ऐसा कभी मत करना आप। सेकंड, किसी कमजोर व्यक्ति के सामने अपने पावर का प्रदर्शन मत करना। आपके पास कितना ही पावर है, आपके पास पैसे का पावर है, आपके पास में बल है, शरीर का बल है, आपके पास में प्रशासनिक पावर है, आपके पास में हर तरह का पावर है, लेकिन उस पावर का इस्तेमाल, उस पावर का यूज किसी इनोसेंट व्यक्ति पर, किसी गरीब व्यक्ति पर मत कर देना।
उस गरीब व्यक्ति की जब हाय लगेगी ना तो आप जीवन में कहीं के भी नहीं रहोगे। आपका पावर है तो आपके पास रखो, आपके पास शारीरिक शक्ति है तो आपके पास रखो, आपके पास पैसे का पावर है तो आपके पास रखो, लेकिन ये पावर का इस्तेमाल किसी गरीब व्यक्ति पर मत करना, किसी इनोसेंट व्यक्ति पर मत करना, आपके बराबर वाले व्यक्ति पर कर देना। आप किसी गरीब व्यक्ति और किसी इनोसेंट व्यक्ति पर कर दोगे तो वो क्या करेगा? वो आपके सामने कभी प्रतिकार नहीं करेगा, वो चुपचाप सह लेगा। और जब सह लेगा तो आप क्या दो, आप खुश हो जाओगे, अरे यार मैंने उसको दबा दिया, मैंने इसको हरा दिया। क्या हरा दिया? वो तो पहले ही बेचारा गरीब है, वो तो पहले ही इनोसेंट है, वो आपके सामने कहाँ टिकेगा? वह गरीब व्यक्ति, वह इनोसेंट व्यक्ति कुछ भी नहीं बोलेगा, लेकिन अंदर दिल से एक आह निकलेगी, एक बुरी सोच आपके लिए निकलेगी, उसके मन में आपके प्रति बद्दुआ निकलेगी। वह बद्दुआ ऐसी होगी आप जिंदगी में कभी ऊपर नहीं उठ पाओगे। इसीलिए कभी भी कमजोर व्यक्ति के सामने अपने पावर का इस्तेमाल मत करना। थर्ड, किसी भी गरीब व्यक्ति के सामने पैसे का शो ऑफ मत करना। कोई गरीब है और आप उसके सामने बार बार शो ऑफ करते हो, मेरे घर में तो ये है, मेरे घर में कूलर है, फ्रिज है, एसी है, टीवी है, हर चीज़ का शो करते हो, तो उस गरीब इंसान के सामने ऐसा शो ऑफ मत करना। जब आप गरीब व्यक्ति के सामने ये सब शो ऑफ करोगे ना, तो गरीब व्यक्ति बेचारा लज्जा से मर जाएगा, लज्जा से शर्म उसका सिर झुक जाएगा। आपको शो ऑफ करना है, आपको किसी चीज़ों को शो ऑफ करना तो आपके बराबर वाले लोगों के सामने शो करना। किसी गरीब व्यक्ति के सामने अपनी पैसों की को कभी शो मत करना, अपनी हैसियत को कभी गरीब व्यक्ति के सामने मत शो करना। ये कुछ ऐसे एटिकेट्स हैं ना जो आप किसी दूसरे व्यक्ति के सामने ये तीन बातें शो मत करना।